कुछ question थे answer है sir जो allotted college नहीं लेगा तो वो college change करने का procedure क्या है अगर आप दो बाते हैं इसको समझ लीजिए आपके question को clear कर रहा हूं सर जो जे allotted college नहीं लेना हना mean आपने fees नहीं जमा कराई fees not submitted डिफॉसल में ही करवाई हना fees तो आप second counseling में video में मैंने बताया है second counseling में participate करोगे 20th September से आपकी जो है वो display होने शुरू हो जाएगी ठीक है 20th September से आपकी जो seats colleges में खाली है जो display होंगी university की तरब से वो आपने देखनी है उसके बाद आपने choice filling करनी है मैंने अभी date बताई भी है उसकी choice filling की क्या है यह second में most important यह बात है online choice filling of major combination है ना 20th September से ही होगी 23rd तक यह आपने करना है यह आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है यह रहा है तो वो आपने दोबारा choice filling करनी है तो आप automatically second counseling में शामिल हो कोई fees नहीं देनी अगर आपने fees पहले college में deposit करवा दी है case number two fees जो है आप deposit करवा चुके हो टिक लगाया है ना deposit हो गई तो आप shifting के लिए shifting के लिए second counseling में वैसे ही procedure पर आपका 1000 university extra लेगी यह होगा आप यह करोगा ठीक है thank you so much sir I got the college I want special thanks for being such okay आप TET की तियारी करना चाहते हो first sem की इनके लिए है तो आप साथ में कर सकते हो अभी मैं classes उसके शुरू करूंगा okay sir second counseling में government college की option होगी hundred percent होगी क्योंकि first counseling में सभी seats fill नहीं हो जाती है हाँ यह है कि government college की सबसे जल्दी seat fill हो जाती है और क्योंकि उनकी reservation की होती है policy rigid होती है तो वह कुछ ना कुछ seats खाली होती है proportion काम होता है लेकिन होगी आपका answer है yes thank you if यह रहा reactmented please update about next step of counseling अच्छा यह अब मैंने बता दिया है एक video अभी बना दिया है कि next step कैसे होना है आगे क्या होना है वह आप देख लीजिए सर जो top college है बिएड के उसके लिए उस पर video बनाओ सर आपका special thanks पर मेरे को problem यह है कि जो top के college आप किसे कहते हो आपके top के definition क्या है यहां qualified teacher है जहां पर learning environment effective है जहां resourcefulness है जहां पर जो है skill को develop करने के लिए efforts किये जाते हैं उसको top बॉल रहे हो दूसरी तरफ है जो अलग से video बनाओंगा top किसको क्यों करना है क्रीब उसको top का college कह रहे हैं जो हमें non attending के लिए promote करता है internal assessment ज्यादा लगाता है बनी मनाई कॉपियां दे देता है practice नहीं teaching practice नहीं लगानी पर क् normal practices हैं तो वो top में नहीं है हाँ अगर पहले वाली definition पर है उस पर मैं जरूर बनाओंगा यह अभी sure नहीं हूँ तो मैं कोशिच करूँगा उस पर वीडियो बना दो अगर मैं ना मिनाओं तो आप दुबारा recommend करना आपको शावाश और thank you कि आपने एक अच्छा video बनाने के लिए कहा next question है sir I want to be a regarding okay यह हो चुकी है आपको 987 to 978 981 नमबर दिया था वहाँ बात करचे पता कर सकते हो कि बीड के regarding क्या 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 आपकी problems है many questions है ना आपने कहा तो यह मैंने देख लिया था शायद आपको number भी दिया था comment box में भी बता दिया था sir B.Ed की counseling में क्या क्या होगा आगे यह अलग से video बना दिया है area यह देख सकते हो आप recommended sir character certificate B.Sc द चाहिद आए जाए M.Sc द आए M.Sc बाद में होती है ना तो last वाला चाहिए आपको M.Sc वाला character certificate चलेगा लगेगा हो sir B.Ed से लेकर government teacher यह बहुत अच्छा message पढ़ा भी था कि government teacher लगने तक का video क्या procedure है detail में इसको बता दो बहुत अच्छा है ध्यान से बनाऊंगा यह miss था यह जरूरी है B.Ed करने से पहले भी very very thank you आपको संदू जी अगर मैं यह video नहीं बनाता 8-10-15 दिनों में क्योंकि वीजी हूँ आपके पीटेटे और first send की तयारी के लिए कुछ तयारी कर रहा हूँ यह आपका mic system यह video आप कहरे है ठीक नहीं यह उसको कर रहा हूं ठीक तो जो आपने feedback दी है तो आप मुझे message दोबारा करना में यह दूरू बना हुगा इन message में सबसे बड़िया message यह है सबसे बड़िया message क्योंकि इसमें सरवत का बला होते हैं तो यह सभी का बला होगा कि पता चलेगा कि हम eligible कैसे होते हैं अच्छा next है sir मेरा first counseling विच नाम है और admissionally next क्या है video बना दिया है वो देख सकते हैं sir in reporting allocated college do they keep our original certificate कोई नहीं रख सकता as Chandigarh में be a counseling second है आपकी second counseling है कहीं और Chandigarh में आप participate कर सकते हो कोई भी college आपका original certificate नहीं रख सकता है अगर कोई college certificate रखता है तो आप डिरेक्ट कुनार अंदेव University Amit Kaur sir को phone करके बता सकते हो next है sir मैं BCA किती होई है तो होन मैं B.Ed कर नहीं है English subject which BCA किती है विल्कुल ठीक है आपने English किया है तो मैं additional elective English करके B.Ed कर सकते हैं बिल्कुल right message आपने answer ही लिखा है शावाश very good और आप government English teacher के लिए eligible हो जाओगे ठीक है जी आप elective English करके बन सकते हैं बिल्कुल ठीक है next है question हमारा sir क्या college अब change हो सकता है counseling के बाद yes बिल्कुल हो सकता है अगर आपने fees deposit करवा दी है वीडियो में भी मैंने बता दिया यहां बता देता हूं fees deposit करा दी है तो आप shifting के लिए second counseling में जाओगे उसके लिए 1000 extra लगेगा अगर आपने fees deposit college में नहीं करवाई है तो आप direct second counseling में जाओगे 20th September से 23rd September के लिए conscious रहना होगा अगर यह दिन मिस करते हो तो second counseling मिस हो जाएगी क्योंकि आपने 24 filling दोबारा से फिर online करनी है जो पहली counseling में की थी सो 20th September से 23rd September में आपने रहना है conscious सब क्या procedure है बियर की counseling का आप खुद mail आएगी जहां हमें कैसे पता चलेगा के हाँ जी वो report आगी है आपके जो अपने download करना है आपको lot कौन सा college हुआ है यह वीडियो अजलग से बन गया है वो देख सकते हो उसके उनसार आपने step लेने है आपकी category कौन सी बनती है आप satisfy हो नहीं satisfy चेंज करना चाहते हो शिफ्ट करना चाहते हो फीस नहीं deposit करना चाहते है अलग से वीडियो बना लिया गया नेक्स्ट है जी यह रहा sir मेरे result awaited है आपको second counseling में भाव लेक सकते हो second counseling तक देखिए आप result कैसे भी है इंतिजाम कीजिए confidential result है जो भी है वो इंतिजाम करके आपको second में participate करना पड़ेगा उसके बाद भी option खुली रहेगी अगर आपका result late है क्योंकि open भी हो सकती है 50-50% है management quota भी बाकी है private colony जब तक return हो नहीं जाती है अगर आपको तब तक result आ जाता है तो आपको seat मिल सकती है यह आप दियान से सुन दिजी सर मेरा first counseling में नाम नहीं आया 74 ऐसी category है तो मैं second counseling में वो तो आप पता चलेगा ना आज आई है list उसमें देखिए आपका नाम आगया है प्रेंका है ना अगर नहीं भी आया आपको definitely seat मिल जाएगी definitely अब किस area कोई कहां लेना चाहते हो seat उस area में private college में अराम से मिल जाएगी आपको seat कोई घबरानी की बात नहीं है क्योंकि seats हैं बाइस हजार के क्रीब और application जो form है वो तेरह हजार के क्रीब है दिख गया sir मेरा post graduation ता result नहीं आया अभी तो P.U. से मुझे B.Ed. Punjabi University से करनी है तो क्या मैं result की wait करूँ जहां पहले migration के लिए apply कर दूँ नहीं नहीं आप migration के apply करो तो वो result तो आता रहेगा ना आपको तो पता है ना पास हो जाओगे that is why post graduation का है आप apply करो अगर आप दूसरी university जाना चाहते हो आप apply करो क्योंकि result आपको यह अगर लिए लगता है कि repair आएगी तो फिर वो है वो आप repair के paper B.Ed के बाद भी दे सकते हो migration करके इधर आ सकते हो तो कई बार अलाव भी कर देते हैं कि आप repair दे सकते हो उसी युनिवस्टी दें that is why आप migration के लिए apply करें क्योंकि B.Ed professional degree है इसको पहले करना जरूरी है Sir private college ले भी compulsory rural certificate चाहिए है Sir rural certificate अगर आपने claim किया है तो हाँ private में भी चाहिए पर एक बात है कि private college में seats ज्यादा होती है वो इसको परे करके भी आपके seat जो admission कर लेंगे कोई problem नहीं है जाने नहीं देंगे आपको private नेक्स्ट है यह हो चुकी है बात सब्सक्राइब कमेंटर सर, SC the cut-off merit यह आप display हो चुकी है मेरेकर पांच दिन है यहां तक हो गए होंगे Sir please tell me merit list को दो हो गएगी आगया सबकुशन लॉट हो चुकी है तो आफ पर त्यार रह सकते हों जो T.A.T.E की त्यारी करना चाहते हैं तो अभी form भी आने वाले हैं सीटेट के पीटेट के भी आने वाले हैं online जो है उसका जो यह system आपकी feedback थी के voice नहीं अच्छी सर यह जो camera है जहां वो fluctuate करता है तो उसकी त्यारी कर रहा हूं कोशिश करूँगा कि उनको brief में आप कैसे appear हो सकते हो यह definite है कि अगर आप हिम्मत करोगे आप thinking exercise में करवाया करोगा तो वो करोगे तो clear कर जाओगी ऐसी मैं मसलों गप नहीं लगा सकता कि यह जैस आप इस channel पर आओगे ऐसा कुछ नहीं है अगर आप थोड़ा साथ में साथ पढ़ोगे exercise करोगे तो हाँ probability of qualifying TET is there तो उसके लिए आप जुड़े रह सकते हैं online classes लोगा तो आपका कोई question हो suggestion हो वो पता सकते हो mostly जो students है वो चाहते हैं कि पांच बज़े के बाद class लगाई जाई online अगल लगती है daily तो पांच बज़े आप कौन सा prefer कर रहे हो पांच बज़े 6 बज़े 7 बज़े 8 बज़े 9 बज़े आप comment box पर 5 पीम, 6 पीम, 7 पीम, 8 पीम, 9 पीम ये लिख के बेश सकते हो तो उस hour में मैं class को prefer करने की कोशिक करूँगा जिसमें सबसे ज्यादा students चाहेंगे Learn to Actualize, Dr. Tira Singh, thank you